Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड के लिए हम लोग बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए, ताकि दोस्तों आपको आने वाले समय में किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। दूसरी रिक्वेस्ट ये रहेगी, अगर आप Demat या trading account ओपन कराना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। दोस्तों, दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड को लेकर के यहाँ पे आज मैं जो आपसे डिस्कस करने वाला हूँ, ये आपको भी जान करके काफ़ी हैरानी होगी, आप भी जान करके ताज्जुब रह जाएंगे, पूछेंगे कि ऐसा क्यों हो सकता है। अगर ऐसा हो सकता है तो कोई ना कोई ऐसी पीछे की चाल है जो हम तक नहीं पहुंचाई जा रही है, जो मीडिया से बाहर रखा गया है। आप खुद ही समझ जाएंगे। दोस्तों, पहले तो मैं आपको बता दूं कि मैं डिस्कस क्या करने जा रहा हूं। दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड के अंदर जो, जो दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड रेसोल्यूशन के अंदर जो कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स हैं, इन्होंने जो मूव लिया है, जो स्टेप्स लिए हैं, उससे कहीं न कहीं इस बात की तरफ इशारा नज़र आता है कि कहीं न कहीं इन सभी की मिली जुली भगत तो नहीं है। देखिए, कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए। जैसे कि dhfl केस में जब इसके जितने भी बैंक्स थे, जितने भी लोन दिया था जिन लोगों ने, उन सभी ने मिल करके, सभी बैंकों के रिप्रेजेंटेटिव्स मिल करके एक कमेटी तैयार करते हैं जिसको हम कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स बोलते हैं। और committee of creditors financial, uh, lenders ही होते हैं बेसिकली, लेकिन हर बैंक्स के एक एक रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जिसको कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स बोला जाता है। तो यहाँ पे dhfl के रिजोल्यूशन प्लान को लेकर के जो पिरामल ग्रुप ने अपना प्लान तैयार करके दिया था, उसको dhfl के कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स ने एक्सेप्ट किया, एग्री किया। उसके बाद ही आगे एनसीएलटी तक वो फैसला, अ, पाने के लिए गया। मेरी बात समझ रहे हैं? तो यहाँ पे हुआ क्या है, हुआ ये है दोस्तों कि कुछ कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स जिनके मैं नाम लेना चाहूँगा, ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहुंच चुके हैं national company law appellate tribunal के रिसेंटली दिए हुए ऑर्डर को चैलेंज करते हुए। आप जैसा कि यहाँ पे हेडिंग देख पा रहे होंगे, यहाँ आप देख सकते हैं, some committee of creditor members challenge the national company law appellate tribunal order and want Supreme Court to set it aside. दोस्तों, इसका क्या मतलब है पहले उसको मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कौन-कौन से बैंक्स हैं जिन लोगों ने यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में जाकर के एनसीएलएटी के जनवरी 2022 के ऑर्डर को चैलेंज करने की कोशिश करी। Union Bank of India, State Bank of India, Punjab National Bank, Canara Bank, Bank of Baroda और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ये वो बैंक्स हैं जो सुप्रीम कोर्ट में जाकर के गुहार लगा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं और बोलना चाहते हैं कि आप National Company Law Appellate Tribunal के दिए हुए रिसेंट जजमेंट को, ऑर्डर को साइड करिए, साइड करिए। दोस्तों, अब आपको बताना चाहूँगा National Company Law Appellate Tribunal के अंदर 63 मून्स एंड टेक्नोलॉजी ने अभी रिसेंटली अपील किया था कि पिरामल ग्रुप का जो रिजोल्यूशन प्लान है उसके अंतर्गत 40,000 करोड़ रुपीस की रिकवरेबल एसेट्स को वन रुपए की वैल्यू असाइन कर दी गई थी। ये बिल्कुल भी इंसाफी नहीं है और जिसके चलते सबसे ज़्यादा नुकसान अगर किसी को झेलना पड़ रहा है तो वो एफडी होल्डर्स, बॉन्ड होल्डर्स को झेलना पड़ रहा है और 63 मून्स एंड टेक्नोलॉजीज उन्हीं सभी को रिप्रेजेंट करने वाली एक कंपनी सिक्स बॉन्ड होल्डर्स को। तो यहाँ पे एन सी एल ए टी ने इस केस को सुना, समझा और उसके बाद एनालिसिस किया और फाइनली कंक्लूड किया कि पिरामल ग्रुप का जो रिजोल्यूशन प्लान है जिसके अंतर्गत जो टर्म उन्होंने असाइन किया था, जो टर्म लिया था कि जो रिकवरेबल एसेट्स थी 40,000 करोड़ रुपीस की, उन्होंने वन रुपये असाइन करके बचने की कोशिश करी। और यहाँ पे सबसे दुख की बात यह है कि पिरामल ग्रुप को ये बात जो है करनी ही नहीं चाहिए थी, लेकिन 40,000 करोड़ रुपए की रुपीस के रिकवरेबल एसेट्स को वन रुपये असाइन करके लूटने की कोशिश करी दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड की उस मूवेबल नॉन मूवेबल एसेट्स को, राइट। तो अब एन सी एल ए टी ने यही कहा था कि बैंक्स को, यानी कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स को कहा था, इवन जो पिरामल ग्रुप है उसको भी कहा था कि जो एफडी होल्डर्स हैं, जो एनसीडी होल्डर्स हैं, उन सभी को जो जो आपने अमाउंट दिया है उसमें थोड़ा और कंसिडरेशन करिए देने की, और जो रिकवरेबल एसेट्स हो सकती थी उसको वन रुपीज़ का असाइनमेंट करना ये लीगल नहीं है, ये बिल्कुल भी इलीगल है, राइट। तो ये जजमेंट जब पास किया था तो 63 मून्स एंड टेक्नोलॉजी के लिए तो बहुत ही रात की खबर थी, लेकिन ये पिरामल ग्रुप के लिए तो बिल्कुल रात की खबर नहीं थी, क्योंकि जो चोर है चोरी करके अगर माल घर में रखे हुआ है और कोई कोई वकील या कोई अथॉरिटी अगर ये बोले कि इस चोर की रखी हुई एसेट्स को, दौलत को निकाल करके पब्लिक में बांटा जाए, तो उस चोर को चैन थोड़े आएगा, उससे तो फिर उसकी नींद खराब हो जाएगी। तो पिरामल ग्रुप को यहाँ पे कहीं ना कहीं तनाव या टेंशन होना लाजमी थी, वो बात समझ में आती। लेकिन दोस्तों, अब देखिए ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि इन कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स को क्या हैरानी परेशानी है, इनको क्या दिक्कत है कि ये सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए एनसीएलएटी के ऑर्डर के खिलाफ में। इनको तो फ़ायदा ही होना चाहिए था। अगर पिरामल ग्रुप उस 40,000 करोड़ रुपीस की रिकवरेबल एसेट्स को बांटता है कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स में, जो कि फाइनेंशियल क्रेडिटर्स भी उसमें आते हैं, लेंडर्स हैं, बॉन्ड होल्डर्स हैं, एफडी होल्डर्स हैं, इन सभी को वो पूरा का पूरा अमाउंट बंटता तो उससे फ़ायदा ही तो होता है ना कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स का, बैंक्स का। तो ये क्यों जा रहे हैं भैया सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज करने के लिए? इसका मतलब कि कहीं ना कहीं पीठ पीछे इन लोगों ने कुछ न कुछ गड़बड़ी करी है, जो बचने के लिए या जिससे छुपने के लिए ये स्टेप लिया जा रहा है। मुझे ऐसा लगता है। इस पूरी आर्टिकल को मैंने बहुत ही ध्यान से पढ़ने की कोशिश करी एंड जो उसका कंक्लूजन पॉइंट है मुझे यही लगा जो मैंने आपसे डिस्कस किया और शेयर किया। कहीं ना कहीं ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स कोई ना कोई गेम खेल रहे हैं, क्योंकि कौन होगा बेवकूफ़, कौन ऐसा बैंक होगा जो नहीं चाहेगा कि उसको उसकी रिकवरेबल अमाउंट मैक्सिमम से मैक्सिमम मिले। बताइए ना, कोई बैंक चाहेगा क्या? ऐसा नहीं चाहेगा, राइट। हर बैंक चाहेगा कि उसको जितना ज़्यादा से ज़्यादा रिकवर हो सके उतना बेटर होगा। तो कोई बैंक ये क्यों कहेगा कि 40,000 करोड़ रुपीस की जो रिकवरी हो सकती थी उसको एक रुपये मिले उसकी जगह पे, यानी ना के बराबर रिकवरी मिले। कोई चाहेगा ऐसा? नहीं चाहेगा। तो इससे साफ-साफ क्लियर होता है कि बैंक्स रेजोल्यूशन जो अपॉइंटेड आरबीआई अपॉइंटेड जो एडमिनिस्ट्रेटर था आरपी, इसके अलावा जो पिरामल ग्रुप है, ये सभी के सभी मिल करके गोली खिला रहे हैं सब, और स्टेक होल्डर्स को तो एकदम दाव पे लगा दिया। तो दोस्तों अब देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस केस को कैसे देखता है और जो डेट है इस केस को सुनने के लिए आई थिंक ट्वेंटी फर्स्ट मार्च है क्या, मैं यहाँ पे आपको देख के बता देता हूँ। ये चीज़ यहाँ पे मेंशन करी गई है और ये देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस केस को लाइटली लेता है या फिर इसको सीरियसली लेता भी है। लेना तो चाहिए। अब जैसा कुछ होगा मैं आपसे ज़रूर डिस्कस करूँगा। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 2022 आप देख सकते हैं यहाँ पे डेट मेंशन है, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च, याद रखिएगा इस डेट को सुप्रीम कोर्ट सुनेगा और DHFL के जो कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स हैं उनके द्वारा फाइल किए हुए एप्लीकेशन को, जो चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इसको सेट करके अलग कर दे, एनसीएलएटी के जजमेंट को अलग कर दे ताकि वो बचे रहें, छुपे रहें जो उन्होंने कारनामे किए हैं। सवाल ये है कि तुम्हें चालीस हज़ार करोड़ रुपए की रिकवरी हो रही है तो तुम अलग होने की या उसको टालने की बात क्यों कर रहे हो? क्या आपकी कोई सेटिंग है पिरामल ग्रुप के साथ में? एक बहुत ही तीखा क्वेश्चन यहाँ से खड़ा होता है, बहुत ही तीखा क्वेश्चन खड़ा होता है और ये क्वेश्चन क्या सुप्रीम कोर्ट पूछेगा?
उम्मीद तो यही है, क्योंकि जैसा कुछ होगा आगे हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। Till then take care friends, अपना ख्याल रखिए एंड पेशेंस रखिए और देखते चलिए क्या क्या कहानी उभर के आती है।